सत्संग के छठे भाग को प्रारंभ करते हैं। पूज्य स्वामी रामसुखदास जी कहते हैं, परमात्मा की प्राप्ति का स्थान हृदय है। ज्ञान हृदय में विराजमान है। गुरु से जो ज्ञान मिलता है वह वास्तव में अपने ही भीतर है। उस ज्ञान के द्वारा हम परमात्मा को जान लेते हैं। गुरु ज्ञान देते नहीं हैं, प्रत्युत सबके हृदय में विराजमान ज्ञान रूप परमात्मा की जागृति करते हैं। भगवान श्री कृष्ण सबके गुरु हैं और उनका मंत्र अथवा उपदेश है गीता। कोई मनुष्य पंडिताई के जोर से गीता का अर्थ नहीं समझा सकता और ना ही समझ सकता। भगवान के शरण होने से ही गीता का अर्थ प्रकट होता है। भगवान गीता से बहुत राजी होते हैं। गीता पाठ से वे दर्शन भी दे सकते हैं। गीता रामायण ग्रंथ जहां पड़े रहते हैं वहां भूत पिशाच पास नहीं आते। उन ग्रंथों को प्रणाम करने से बड़ी शक्ति मिलती है। गीता का पठन मनन करने वाला प्रत्येक प्रश्न का उत्तर दे सकता है। प्रतिदिन गीता का पाठ विचार करना शुरू कर दें। गीता के अनुसार अपना व्यवहार करें, जीवन बनाएं तो दुख, संताप, हलचल सब मिट जाएगी। एक भी आदमी ऐसा नहीं हुआ जिसकी भोग तथा संग्रह से तृप्ति हो गई हो। अविनाशी की भूख विनाशी से कैसे मिटेगी? भगवान के श्वास से वेद प्रकट हुए। जब श्वास का इतना प्रभाव है तो फिर वाणी गीता का कितना प्रभाव होगा। मनुष्य शरीर केवल परमात्मा की प्राप्ति के लिए मिला है, सांसारिक कार्यों के लिए नहीं। परमात्मा प्राप्ति का मौका मनुष्य शरीर में ही है। मनुष्य शरीर में भी सत्संग का मौका दुर्लभ है। जैसे मनुष्य शरीर बार बार नहीं मिलता, ऐसे ही सत्संग भी बार बार नहीं मिलता। यह भगवान की विशेष कृपा से ही मिलता है। भगवान अपनी तरफ खींचना चाहते हैं।
भक्ति सर्वश्रेष्ठ है। भक्तिरेव गरीयसी, प्रेम का नाम भक्ति है। प्रेम है भगवान और उनके गुण, लीला, चरित्र आदि हमें अच्छे लगे। जैसे प्यास लगने पर जल की याद आती है, जल अच्छा लगता है, ऐसे भगवान हमें अच्छे लगने लगे। भक्ति से भगवान वश में हो जाते हैं। मुक्ति तो पूतना को भी मिल गई, मुक्ति तो भगवान की चरण रज में है। भक्ति बड़ी सुगम है, भगवान प्यारे लगे, मीठे लगे, यही भक्ति है बस। परमात्मा की प्राप्ति कठिन है तो सुगम क्या है इस संसार में? इसी के लिए तो मानव शरीर मिला है। खास काम परमात्मा की प्राप्ति करना है। दूसरा काम करें तो वह नया काम शुरू किया है। जो भी काम करें भगवान का ही काम समझकर करें। भगवान श्री कृष्ण गीता में कहते हैं, यत् करोषि यदश्नासि यज्जुहोषि ददासि यत् यत् तपस्यसि कौन्तेय तत्कुरुष्व मदर्पणम्। हे कुंती पुत्र, तू जो कुछ करता है, जो कुछ भोजन करता है, जो कुछ यज्ञ करता है, जो कुछ दान देता है और जो कुछ तप करता है, वह सब मेरे अर्पण कर दे। एक कामना होती है, एक आवश्यकता होती है। भूख लगने पर अन्न की आवश्यकता होती है, कामना शरीर की आवश्यकता नहीं होती। मिलने वाली चीज तो अवश्य मिलेगी, पर अपने कर्तव्य का पालन न करने का दंड होगा। प्रारब्ध से मिली चीज में तो संतोष करो, पर नए कार्य में संतोष मत करो। भगवत संबंधी बातों में संतोष मत करो, क्योंकि यह हमारी आवश्यकता है। सत्संग, भजन, ध्यान आदि की आवश्यकता होती है, कामना नहीं। पत्थर ढोने वाले को जो मजदूरी मिलती है, वैसे ही सोना ढोने वाले को भी मिलती है। तात्पर्य है कि सबको अपने प्रारब्ध के अनुसार ही मिलता है। कोई कार्य अवश्यम भावी नहीं है, पर मरना अवश्यम भावी है। जो कार्य अवश्यम भावी है उसकी तैयारी सबसे पहले करनी चाहिए। जो करना चाहिए और कर सकते हैं उसे न करना भूल है। संतान पिंड पानी देने के लिए है, संपत्ति तो कोई भी संभाल सकता है। भगवान का होकर भगवान को पुकारो तो भगवान पर असर पड़ेगा। संसार का होकर संसार को पुकारोगे तो असर नहीं पड़ेगा।
बहुत जन्मों के बाद यह मनुष्य शरीर मिलता है। कल्याण में खुद की लगन काम आती है। खुद की लगन विचार न हो तो गुरु क्या करेगा, उपदेश क्या करेगा? जानने का विचार ही नहीं तो शिक्षा क्या करेगी? साधु हो गए फिर भी लगन नहीं है। मन में कुछ भी लालसा हो तो उपाय किया जाए। इसलिए अपनी लालसा बढ़ाओ, भूख बढ़ाओ। भूख न हो तो बढ़िया भोजन किस काम का? परमात्मा की प्राप्ति कठिन नहीं है, अपितु उसकी प्राप्ति की चाह कठिन है। भोग तथा संग्रह की इच्छा का त्याग न हो सके तो भी परमात्मा की प्राप्ति कैसे हो? यह इच्छा रहनी चाहिए। हमारी तीव्र लालसा न हो तो भी सत्संग से लाभ होता है, पर अपनी लालसा न होने से उतना लाभ दिखाई नहीं देता। जिसको सत्संग का लाभ मालूम पड़ जाए वह सत्संग छोड़ नहीं सकता। सत्संग करने से विवेक जागृत होता है। सत असत तथा कर्तव्य अकर्तव्य का ज्ञान होता है। फिर तद अनुसार कर्म होते हैं। सत्संग से बड़ी विलक्षणता आती है जिसका बाहर से पता नहीं लगता। अच्छे अच्छे शास्त्रीय विद्वान भी जो बात नहीं कहते वह बात सत्संग करने वाले कह देते हैं। परमात्मा में अनंत शक्तियां हैं। सगुण निर्गुण उसके विशेषण हैं, स्वरूप नहीं। संसार को जानने के लिए संसार से अलग होना पड़ता है और परमात्मा को जानने के लिए परमात्मा से अभिन्न होना पड़ता है। संसार का किंचन मात्र भी आकर्षण रहेगा तो उसे नहीं जान सकते। प्रकृति को साथ लेकर मनुष्य भगवान के शरण तो हो सकता है, पर तत्वबोध नहीं प्राप्त कर सकता। संसार की सत्ता और महत्ता को मानना ही भूल है। संसार न हमारे हाथ रहने वाला है, न ही हमारे साथ। जो चीज निरंतर मिट रही है उसे सत्ता और महत्ता देना कहां तक उचित है? जिसको आप मेरी वस्तु कहते हैं वह क्या सदा आपके साथ रहेगी?
क्या आप सदा उसके साथ रहेंगे? संसार का संयोग अनित्य है, वियोग भी अनित्य है। अंत में वियोग ही बचेगा, संयोग नहीं। अतः संयोग में ही वियोग का दर्शन कर ले। अरब खरब लो द्रव्य है, उदय अस्तलो राज, तुलसी जो निज मरण है तो आवही की ही काज। उम्र निरंतर नहीं में जा रही है, मृत्यु निरंतर समीप आ रही है। यह सच्ची बात है। जो सच्ची बात का आदर नहीं करता उसको दुख पाना ही पड़ेगा। आप अच्छा काम करो या बुरा काम, उम्र तो प्रतिक्षण अपने धुन में जा रही है। वास्तव में सत्ता और महत्ता तो एकमात्र परमात्मा की ही है। वह बड़े से बड़े और सूक्ष्म से सूक्ष्म सभी जीवों का भरण पोषण करता है, उनके कर्मों का फल भुगताता है। उस परमात्मा के समान कोई वक्ता, श्रोता, संत या धनवान आदि नहीं है। परमात्मा की शक्ति ही मनुष्य में आती है। परमात्मा के वक्ता हुए बिना मनुष्य वक्ता कैसे हो सकता है? परमात्मा के समान कोई वक्ता, श्रोता, संत इत्यादि नहीं है। अगर रुपया बढ़िया चीज है तो फिर उसको खर्च क्यों करते हो? भोगों में प्रियता, रुचि होने का कारण रस है। परमात्मा के सच्चे रस के सामने यह झूठा रस हट जाता है। साधन में भी एक रस बुद्धि होती है जिससे समाधि में विघ्न होता है। रसास्वाद से साधक अटक जाता है। आप स्वयं टिक जाओ तो मन, बुद्धि, इंद्रियां भी टिक जाएंगे। स्वयं का टिकना है रस बुद्धि निवृत्त होना। आप सब छोड़कर सत्संग में आते हो, यह पारमार्थिक रस का नमूना है। प्रेम के रस में समाधि का रस भी छूट जाता है। उस रस में कभी हंसी आती है, कभी रोना। श्रीमद् भागवत महापुराण में कहा, जिसकी वाणी मेरे नाम, गुण और लीला का वर्णन करती करती गदगद हो जाती है, जिसका चित्त मेरे रूप, गुण, प्रभाव और लीलाओं को याद करते करते द्रवित हो जाता है, जो बारंबार रोता रहता है, कभी कभी हंसने लग जाता है, कभी लज्जा छोड़कर ऊंचे स्वर से गाने लगता है, तो कभी नाचने लग जाता है। ऐसा मेरा भक्त सारे संसार को पवित्र कर देता है।
सांसारिक रस निवृत्त होने से पारमार्थिक रस मिलता है। प्रेम में ज्ञानियों के अभेद से भी विलक्षण अभिन्नता होती है। प्रेम में मैं पना मिट जाता है और हूं पना है में विलीन हो जाता है। जैसे दर्पण में विपरीत दिखाई देता है, ऐसे ही माया रूप संसार भी विपरीत दिखाई देता है। संसार से कुछ लेने की इच्छा रखने से नुकसान होता है और देने की इच्छा रखने से लाभ होता है। दूसरों का हित करने से हमारा हित होता है। जैसे बीज जमीन में डाल दें तो खेती हो जाती है और खुद खा लें तो रेती हो जाती है। अपनी भूख मिटाने से पहले दूसरों की भूख मिटाओ। दूसरों का हित कैसे हो, इसको सीखने के लिए ही हम यहाँ एकत्र हुए हैं। माँ हमें अच्छी क्यों लगती है कि वह हमारा पालन करती है। जो दूसरे के दुख में दुखी होता है उसको अपने दुख से दुखी नहीं होना पड़ता। भगवान को याद करना और सेवा करना, ये दो काम खास मनुष्यों के लिए हैं। इनके बिना मनुष्यपना नहीं है। जैसे नाम जप आदि से कल्याण होता है, ऐसे ही दूसरों का हित करने से भी कल्याण होता है। यही कर्मयोग है। रस बुद्धि किसमें है? रस बुद्धि भोक्तृत्व में है और भोक्तृत्व होता है प्रकृति में स्थित होने से। परंतु इससे भी विलक्षण बात है कि रस बुद्धि स्वयं में है। सांसारिक रस तो भोक्तृत्व में है, पर परमात्मा का अंश होने से पारमार्थिक रस स्वयं में है। ज्ञान के अखंड रस की अपेक्षा प्रेम का अनंत रस विलक्षण है। खास आवश्यकता व्यवहार के सुधार की है। परमात्मा की प्राप्ति के बिना जन्मना मरना बंद नहीं होगा। जन्म मरण का चक्र चलता ही रहेगा, चलता ही रहेगा। लंबे रास्ते का अंत हो जाता है, गोल चक्र का अंत कैसे आएगा? परमात्मा की प्राप्ति के लिए अपना व्यवहार शुद्ध करना है। स्वार्थ का त्याग करके दूसरों के हित के लिए चेष्टा करनी है। सबके हित की भावना वाला सदा सुखी रहता है। जो किसी को भय नहीं देता वह अभय हो जाता है।
गृहस्थ में स्वार्थ का त्याग करके दूसरों का हित करने से परस्पर प्रेम बढ़ेगा। मोह का बंधन संसार में बांध देता है, प्रेम का बंधन मुक्त कर देता है। आजकल के जमाने में दूसरे को दुख न पहुंचाना भी बहुत बड़ा पुण्य है। पहले भलाई करने पर भलाई होती थी, आज बुराई न करने से भलाई हो जाती है। गाड़ी में चढ़ते समय कोई चढ़ने को अथवा बैठने को मना न करे तो समझो कि भला आदमी है। एक भारतीय संस्कृति ऐसी है जो सबका हित चाहती है और सबका हित मनुष्य ही कर सकता है। जैसे सभी देवताओं को किया गया नमस्कार भगवान के पास पहुंचता है, ऐसे ही सबके साथ किया गया प्रेम का बर्ताव भी भगवान के पास पहुंचता है। भगवान सबके हृदय में विराजमान हैं, अतः सब में भगवान को देखते हुए सबको नमस्कार करो, सबके साथ आदर का, प्रेम का बर्ताव करो, सब सुखी हो जाएं। यह व्यापक भाव है जो व्यापक परमात्मा को प्रकट करने वाला है। नमस्कार करने से लाभ ही लाभ है। रोजाना बड़ों को नमस्कार करने से आयु, विद्या, यश और बल ये चारों बढ़ते हैं। नमस्कार करने से मार्कंडेय की आयु बढ़ गई, वे चिरंजीवी हो गए। गृहस्थ आश्रम सबका मूल है। गृहस्थ आश्रम में बहनें माताएं मुख्य हैं, क्योंकि उनके कारण से ही गृहस्थ चलता है। साधुओं के मठ, आश्रम, धाम आदि को कोई घर नहीं कहता, स्त्री के कारण ही घर कहलाता है, चाहे वृक्ष के नीचे ही क्यों न रहें। आज स्त्रियों को केवल भोग सामग्री बना दिया गया है। स्त्री का स्त्री स्वरूप से देखना उसका निरादर है, उसको मां रूप से देखना चाहिए। मां का दर्जा बहुत ऊंचा है। सहस्रम तु पितॄन माता गौरवेण अतिरिच्यते। बहनों को चाहिए कि सुई बने, कैंची मत बने। सुई दो को एक कर देती है, कतरनी एक को दो कर देती है। वे ऐसा कोई काम न करें जिससे कलह पैदा हो। घर में प्रेम रखें। बालकों को भोजन कराने में विषमता मत करें। सास को चाहिए कि बेटी और बहू में लड़ाई हो तो बहू का पक्ष ले।
गरीब बच्चों को मिठाई खिलाओ तो शोक चिंता मिट जाएंगे। गृहस्थ में बड़ी सावधानी से रहो, थोड़ी सी भी गलती से बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। दूसरा कोई गलती भी कर दे तो उसको सह लो। गृहस्थ एक पाठशाला है जिसमें प्रेम का पाठ पढ़ो। मनुष्य भविष्य के लिए अन्न धन आदि की चिंता करता है, वास्तव में मृत्यु के बाद की चिंता करनी चाहिए। इस लोक में तो अपने निर्वाह के लिए कर्जा भी ले लेंगे, पर परलोक में क्या करेंगे? शुद्ध स्वभाव वाला नीच योनियों में जा ही नहीं सकता। साधन का तात्पर्य है असाधन का नाश। फल की इच्छा करेंगे तो उन्नति रुक जाएगी। सबसे बड़ा फल यही है कि राग द्वेष मिट जाएं। राग द्वेष असाधन है। असाधन के नाश पर साधक की विशेष दृष्टि रहनी चाहिए। परिस्थिति को बदलने पर उसकी दृष्टि नहीं रहनी चाहिए। जो परिस्थिति के पराधीन है वह साधन नहीं कर सकता। सुख दुख भोगते रहना असाधन है। असाधन के मिट जाने पर साधन स्वतः होगा। अनुकूल परिस्थिति की इच्छा करना साधन नहीं है। साधन है परिस्थितियों का सदुपयोग करना। प्रत्येक परिस्थिति साधन सामग्री है। शेष अगले अंक में।